नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करने की सलाह दूंगा, क्योंकि आपके जितनी भी काउंसलिंग प्रोसेस है सभी यहाँ से आपको पता चल सकती है। इसमें आप वीडियोस देख सकते हो, जाके शॉर्ट्स देख सकते हो, लाइव सेशंस देख सकते हो, ऑलरेडी अपलोडेड हैं। चलिए आज के मुख्य टॉपिक के ऊपर ही बात कर देते हैं, जो कि आज आपका मास्टर डिग्री का रिज़ल्ट आया है, mped के सिलेक्शंस के रिज़ल्ट आए हैं। तो वो आपने देखे होंगे कि mped की जो लिस्ट आई है वो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल रही है। इसमें बहुत सारी कन्फ्यूज़न है कि फर्स्ट रैंक किसकी, सेकंड रैंक किसके, रैंक वाइज है कि क्या है, किस तरीके से हमें पता लगेगा कि हमारा सिलेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए आइए बात कर लेते हैं। सबसे पहले मुख्य तौर पर जो रैंक वाइज लिस्ट है ये अरेंज की है भाई आकाश यादव, mped के ही स्टूडेंट हैं, तो क्रेडिट जाता है आकाश को। और भाई सबसे पहली चीज़ तो ये यहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाएगी टेलीग्राम पे। इसमें कुछ एक आध परसेंट कोई बोल सकते हैं कि आउटलायर हो सकते हैं, थोड़ी सी मिस्टेक हो सकती है, लेकिन 99% ये पूरी की पूरी करेक्ट है। इसमें फर्स्ट रैंक पे आपको दो देखने को मिलेंगे, एक आपका विकास द्विवेदी है और दूसरे आपको दीपक देखने को मिल रहे हैं। तो <clears throat> ये सेकंड, फिर आपको सुमित यादव भी देखने को मिल रहे हैं फोर्थ में। ये जूडो का ही अपना ही स्टूडेंट कह सकते हैं, जूनियर कह सकते हैं। बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत बधाई भाई। जूडो के जब फर्स्ट आते हैं तो थोड़ा सा हमारा भी प्राउड फील करने का मन करता है। बाकी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने टॉप किया है हमारे, और उनमें एक नाम प्रियांशु का भी जाता है। भाई प्रियांशु बहुत दिनों से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, और इवन दो मैं कह सकता हूँ कि bped के लिए भी ट्राई किया था, तो bped में नहीं हुआ था प्रियांशु का, और bped में भी इसने मुझसे कोचिंग ली थी, लेकिन किन्हीं कारणों से स्किल में नहीं हो पाया था। रिटर्न में तो तुम्हारा भाई तुम्हें पता ही है कितने खिंचवा देता है, तो नहीं हो पाया था। कॉन्ग्रेचुलेशन। तो यही एक मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग जितने हताश निराश होते हैं तो भैया घबराया मत करो यार। देखो 3 साल बाद सक्सेस मिली है, अब देखो bped में नहीं हुआ, अब डायरेक्ट mped में हुआ, तो कितनी अच्छी और प्राउड वाली बात है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस प्रियांशु को एक बार फिर से हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। और एक एग्जाम्पल आपके सामने सेट कर दिया है प्रियांशु ने कि अगर आपका bped में नहीं हुआ है तो आप बीएससी करो, आईजीआई से बी बीएससी करी, और उसके बाद में 3 साल में देखो वो लोग 4 साल करेंगे bped और इनने 3 ही साल में बीएससी करके सीधा मास्टर डिग्री में, मतलब कि अपने ही जो इन इसके बैचमेट थे उन, उससे 2 साल सीनियर हो जाएगा डायरेक्टली, यूँ लगा लो, मतलब कि डायरेक्टली काफ़ी ऊपर देखने को मिलेगा आपको, ऑलरेडी 1 साल तो सीनियर हो ही जाएगा। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए मैं आपको रैंक वाइज ये लिस्ट जो है ये आपको ऐसे ही प्रोवाइड कर दूंगा। तो इसमें क्या क्या किस तरीके से करनी है आप सभी को पता है, कितनी कितनी सीट्स Lnipe में है। तो जनरल की आप, आपका सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ ये सब देखने के लिए आपको देखो मेल और फीमेल की कोई अलग सीट नहीं होती, mped में दोनों बराबर हैं।
तो टोटल आपको 80 सीट ग्वालियर में देखने को मिलेगी और गुवाहाटी में आपको 40 सीट देखने को मिलेंगी। तो 40 और 80 मिलाओगे तो 120 होती हैं, जिनका 120 है तो क्या उनका सिलेक्शन है? नहीं, ऐसा नहीं है। आपको कैटेगरी वाइज देखनी पड़ेगी। कैटेगरी वाइज जितनी सीट है, जैसे कि 40 सीट आपको गुवाहाटी में, ग्वालियर और गुवाहाटी दोनों में अगर आपकी टॉप 40 में आता है that means आपका सिलेक्शन हो गया है। तो इस तरीके से आपको चेक करना पड़ेगा कि कितनी सीट वहाँ पर है। तो सीट वाइज सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा कि कितनी सीट ऑलरेडी आपकी अवेलेबल है। तो आप कमेंट में भी एक बार मैं आ, मतलब पिन कर दूंगा इस चीज़ को कि अगर किसी का टॉप सिक्सटी में है तो उसका ग्वालियर या गुवाहाटी कहीं ना कहीं हो ही जाएगा, और ओबीसी का है तो इस तरीके से वो सारी चीज़ें आपको खुद कैलकुलेट करनी पड़ेगी। थोड़ा सा आप मास्टर डिग्री के लिए जा रहे हैं तो आपको थोड़ा सा प्रोस्पेक्टस भी एक बार देखना पड़ेगा। और अभी मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ तो इस चीज़ को थोड़ा सा बोर्ड पे नहीं समझा सकता, नहीं तो मैं इसको बोर्ड पे समझाता आपको अच्छे तरीके से। तो किसी भी तरीके से किसी को मतलब डरना नहीं है कि भैया काउंसलिंग कैसे करेंगे, मैं इसको भर दूंगा तो क्या मेरा सिलेक्शन रद्द हो जाएगा, मेरी कम रैंक है तो मुझे फिजियोलॉजी मिलेगा या मुझे बायोमैकेनिक्स मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मैं अगर इसको भर दूंगा तो क्या मेरा सिलेक्शन तो नहीं हट जाएगा, मेरी सीट कहीं किसी और को तो नहीं मिल जाएगी। जी नहीं, ऐसा नहीं होता। तो पुरानी वीडियो मेरी जाके देख सकते हो पिछले साल की किस तरीके से आपको काउंसलिंग करनी है। अगर वही प्रोसेस सेम Lnipe ने दोहराया तो काउंसलिंग सेम उसी तरीके से होगी। अगर नया कोई प्रोसेस आता है तो definitely we will inform you. तो स्टे कनेक्टेड विद अस। और आप तीन जगह हमसे कनेक्टेड हो सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आप कनेक्ट हो सकते हैं हमसे इसी चैनल पे, तो सब्सक्राइब कर लेना। उसके बाद में आपके पास में कनेक्ट होने के लिए तीन टेलीग्राम के पेजेस देखने को मिलेंगे। एक तो आपको मिलेगा पहले ही नंबर पे Physical Education वैकेंसीज़ का, जो कि आपको डायरेक्टली सामने देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ये आपको वैकेंसी, इसमें कोई भी वैकेंसी आती है वो हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन देते हैं। उसके बाद में आपको देखने को मिलेगा Physical Education क्विज़, इसमें फ्री क्विज़ होते हैं और एक हज़ार से ज़्यादा बच्चे इसमें जुड़े हुए हैं, मतलब कि बारह सौ समथिंग होंगे। उसके बाद में आपका तीसरा देखने को मिलता है that is आपका Route2physicaleducation, जिसमें कि तीन हज़ार के करीबन लोग हैं और ये आपके तीनों ही पेज आपको बहुत बेनिफिशियल हैं। इसके अलावा आप मुझसे व्हाट्सएप पे भी जुड़ सकते हैं, तो व्हाट्सएप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और कोई किसी प्रकार की आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप डायरेक्टली हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लेता हूं। कॉन्ग्रेचुलेशन उन सभी को, हताश होने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग कह रहे हैं कि भैया मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ या मुझे तो इतने कम मार्क्स दिए हैं, अब देखो हताश होने की ज़रूरत नहीं है। आपके बहुत अच्छे मार्क्स सी यू ई टी में थे और आपको मार्क्स नहीं दिए, या फिर आपको ऐसा लगता है कि हमारे साथ चीटिंग हुई है। देखिए पूरी दुनिया में इसी तरीके से चलता रहता है, आता रहता है, चीज़ें आती रहती हैं, जाती रहती हैं, और ज़िंदगी में पता नहीं क्या लिखा है, मैं सच बोल रहा हूँ आपको। और मतलब रात का टाइम है और मैं आपसे दिल की बात यही कहना चाहूँगा कि भाई ज़िंदगी में ना आपको जो चीज़ मिलनी है वो मिल के ही रहेगी। आप ये मतलब सोचते हैं कि मतलब भगवान मेरे साथ ऐसा क्यों करता है, ऊपर वाला मेरे साथ क्यों करता है, दुनिया वाले मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, आप एक यकीन नहीं मानेंगे। लेकिन इस समय आपको बहुत बुरा लग रहा होगा, दुनिया को कोस रहे होंगे, लेकिन आपके लिए जो चीज़ें सोच रखी है ना वो ऊपर वाला बहुत समझदार है भाई, हम तो नीचे वाले हैं। तो उसने बहुत तगड़ी चीज़ सोच रखी है हमारे लिए। आप चाहे बिलीव करते हो चाहे नहीं करते हो ऊपर वाले में, लेकिन एक सुपर पावर ऐसी ज़रूर है जो न्याय करती है, और जब वो न्याय करती है ना तो नीचे के जो सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट है सब फीके पड़ जाते हैं। आप इस चीज़ को थोड़ा सा दिमाग में लेना और दिल से दोबारा से मेहनत करने लग जाओ भाई। कोई बड़ी बात नहीं है मास्टर डिग्री में भी एडमिशन Lnipe में नहीं होना, क्योंकि सीट 120 ही है तो 120 ही क्या प्रोफेसर बनेंगे? पूरी दुनिया में क्या 120 बच्चे ही प्रोफेसर बनेंगे? नहीं होता है ऐसा। तो <clears throat> आप इस चीज़ को थोड़ा सा ब्रॉड सेंस में समझना कि आपके लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी कुछ इंतज़ार कर रही है। तो थोड़ा सा पॉजिटिवली लेना और एक अच्छे स्टूडेंट की तरह कमेंट भी करना कि भैया ये बात सच लगी आपको कि झूठ लगी, मतलब थोड़ा सा एजुकेटेड बन के दिखाना है यहाँ पे हमें। और एजुकेशन से बढ़ के भी बहुत सारी चीज़ें हमें एजुकेशन ने सिखाई होती हैं, वो होता है ह्यूमनिज़्म। तो इस चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान देना, ज़्यादा ज्ञान ना देते हुए मैं आपसे यही कहूँगा कि भैया अपना ध्यान रखो, पेरेंट्स का ध्यान रखो और आगे की सोचो। बहुत कुछ दुनिया में घट जाता है, हमारे साथ भी बहुत चीज़ें ऐसी हो रखी हैं जो हम आपको बता नहीं सकते, और बस जो हमें पर्सनली जानते हैं वो बस हमें मतलब चीज़ों को अच्छे से समझ पाएंगे कि इतना कुछ खो दिया हमने ज़िंदगी में, लेकिन फिर भी हम चल रहे हैं ना भाई, तो चलते रहना होता है जीवन में। एक रिज़ल्ट आता है, उसकी वजह से ज़िंदगी थोड़ी कुछ रुक जानी होती है। डायरेक्टली आपको बस चलते रहना, आगे बढ़ते रहना। जीवन आपका बहुत ही मतलब यूँ लगा लो कि आपने मून को टारगेट किया था, डेफिनेटली अगर मून मिस हुआ है तो स्टार को आप हिट करेंगे ही करेंगे। इस चीज़ के साथ ही, इसी बात के साथ मैं आपकी अपनी वाणी को विराम देता हूँ और कॉन्ग्रेचुलेशन उन सभी को जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, क्योंकि वो कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटी पाने के लिए बने हैं भाई। तो ध्यान रखो, मेहनत करोगे तो डेफिनेटली मिलेगी, नहीं मेहनत करोगे तो ये थॉट फिर गलत हो जाएगा। चलिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। Physical Education जिंदाबाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।